तो सबसे पहले हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि मुझे अप्रॉक्सीमेटली वीक का टू परसेंट मूवमेंट मिल जाता है या उससे ज़्यादा मिल जाता है तो I should be satisfied. समय ने ये सिखा दिया कि अनाप शनाप पैसा कुछ नहीं होता, अनाप शनाप लॉस होने के पूरे पूरे चांस हैं। बट सेवेंटी के ऊपर और थर्टी के नीचे जो स्पीड मैंने देखी है वही trading के लिए चाहिए। हेलो फ्रेंड्स, एक और डिमांड, एक और वीडियो। मैं trading कैसे करती हूँ, trading के stocks कैसे आइडेंटिफाई करती हूँ, इसमें कुछ बहुत बड़ा ये नहीं है बट कॉम्प्लिकेटेड तो है थोड़ा। और सबसे इम्पॉर्टेंट, trading के stocks में डिसिप्लिन बहुत ही टफ, बहुत ही स्ट्रिक्ट ज़रूरी। वाई? Because ये trading है। इन्वेस्टमेंट्स में एक बार हम होल्ड कर सकते हैं because the position is for long term, but जब हम trading कर रहे हैं तो position is for very very short term और इंट्राडे। तो सबसे पहले हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि मुझे अप्रॉक्सीमेटली वीक का टू परसेंट मूवमेंट मिल जाता है या उससे ज़्यादा मिल जाता है तो I should be satisfied. अब जब मुझे ये डिसाइड हो गया तो मैंने उसकी खोज कई सालों पहले ही स्टार्ट कर दी थी। जैसे सब होली ग्रेल ढूंढते हैं कि भाई हमें कुछ ऐसा मिल जाए कि हम अनाप शनाप पैसा कमा लें। ऑफ कोर्स मैंने भी यही सोचा था, ऐसी बात नहीं है कि मैंने नहीं सोचा था, बट समय ने ये सिखा दिया कि अनाप शनाप पैसा कुछ नहीं होता, अनाप शनाप लॉस होने के पूरे पूरे चांस हैं। तो ये कॉम्बिनेशन मैं पिछले कई सालों से यूज़ कर रही हूँ, जो आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। ये कॉम्बिनेशन है R S I, M A C D, super trend. अब हम इनको कैसे यूज़ करते हैं वो सिखाती हूँ। अगर आप ये वीडियो अभी तक देख रहे हैं मतलब आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने के बारे में सीरियस हैं, और आप जैसे ही सीरियस ट्रेडर्स के लिए मैं लेकर आई हूँ मेरा नाइन डेज़ का technical analysis mentorship प्रोग्राम, जो कि थर्टीन्थ मई से शुरू हो रहा है। इस प्रोग्राम में मैं आपके साथ लाइव मार्केट को भी एनालाइज करूंगी, अपने trading सेटअप शेयर करूंगी और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आपके सारे डाउट सॉल्व करूंगी। इसमें आपको पर्सनली भी मिलने का मौका मिल सकता है, जहां पे आप डायरेक्टली डिस्कस कर सकते हैं मेरे साथ में। प्रोग्राम की सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो जल्दी से ये Mentorship Program के लिए एनरोल करिए। चलिए अब वापस वीडियो में चलते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या देखती हूँ कि RSI जो है अगर वो वीकली, बिकॉज ये trading stocks है, मैं दो पाँच दिन से ज़्यादा इसे नहीं रख सकती, तो वीकली अबाव सेवेंटी होना चाहिए। यस, सेवेंटी के ऊपर जो स्पीड आती है वो मुझे चाहिए। मैं ये नहीं कहूँगी कि ओवरबॉट ओवरसोल्ड, बिकॉज मार्केट में ऐसा ओवरबॉट ओवरसोल्ड हो जाए और वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आएगी, मैं इस बारे में इसलिए कुछ नहीं कहती क्योंकि ओवरबॉट ओवरसोल्ड आजकल कोई भी जोन में हो जाता है, अचानक से प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है। बट सेवेंटी के ऊपर और थर्टी के नीचे जो स्पीड मैंने देखी है वही trading के लिए चाहिए। तो weekly RSI above seventy, daily RSI above seventy and इसमें मैं ऐड करूंगी hourly RSI also above seventy. Okay, आ गई मैं trading जोन में, इससे नीचे मैं नहीं जाऊंगी। तो ये तीन मुझे चाहिए। सेकंड, मुझे MACD जो ये ज़ीरो लाइन है, जो कि बेस लाइन है, और ये पॉजिटिव लेवल है, ये नेगेटिव, तो मुझे पॉजिटिव लेवल में ही पॉजिटिव क्रॉसओवर जैसा चाहिए। ये पॉजिटिव में पॉजिटिव क्रॉसओवर, मार्केट ऐसा जाके और ये पॉजिटिव सिग्नल लाइन क्रॉस कर रही है, यही मुझे चाहिए। ज़ीरो लाइन नीचे से आती है वो भी ठीक है, बट मुझे जो स्पीड चाहिए फॉर trading, मैं ये दो का कॉम्बिनेशन यूज़ करती हूँ with super trend as a trailing stop loss, because super trend मेरे लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करता है। तो स्टार्ट करती हूँ, चार्ट्स पे लेके जाती हूँ। मैंने RSI पे एक स्कैनर बनाया है और उसका वीडियो भी रिलीज़ किया है, जिसकी लिंक आपको इसमें मिल जाएगी कि मैंने स्कैनर कैसे बनाया है, आप चार्टिंग पे वो स्कैनर कैसे बना सकते हो। उसकी हेल्प लेकर आप अपने टाइम फ्रेम में डालकर कोई भी स्कैन आप बना सकते हो। मैंने उसमें स्टाइल बताया कि क्या चीज़ कैसे लेना है और आप स्कैन बना सकते हो। तो अब देखते हैं चार्ट में एक स्टॉक है, ऐसे तो बहुत सारे होंगे, लेकिन ये स्टॉक अगर मैं देखूं तो यहाँ पर वीकली में आप आओ सेवेंटी आया, कौन सा पीरियड है ये? अगर मैं इसका टाइम फ्रेम देखूं तो 20 अक्टूबर 23, मतलब 20 अक्टूबर 23 के बाद ये वीकली को 70, तो मतलब ये 20 अक्टूबर के बाद से ही RSI 70 के ऊपर चल रहा है। साथ में अगर मैं यहाँ पे देखूं तो पॉजिटिव क्रॉसओवर, राइट, ये जो चल रहा है ये 70, और यहाँ पर अगर मैं देखूं तो पॉजिटिव क्रॉसओवर। अब ये पॉजिटिव क्रॉसओवर कहाँ दिखा? बेस लाइन, जीरो लाइन जो ये है, जीरो लाइन यहाँ पे दिख रहा होगा जीरो, इस जीरो लाइन के ऊपर ऊपर ही इसने पॉजिटिव क्रॉसओवर दिया, जो कि अगस्त सितंबर के बाद कंटिन्यू ऊपर है। अब मुझे यहाँ पर वीकली देखने की ज़रूरत नहीं है आफ्टर अक्टूबर। तो अब मैं आती हूँ डेली में। डेली में ये 70 के ऊपर कब आया है? यहाँ पर, राइट, दिसंबर में। वीकली में तो बुलिश हो गया, मुझे क्या चाहिए? स्पीड। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर वो साइडवेज में चल रहा था, स्पीड थी लेकिन वो वाली स्पीड नहीं थी जो मुझे चाहिए थी, थी बट वैसी नहीं। यहाँ पर देखिए कॉम्बिनेशन क्या हुआ, RSI अबव 70 प्लस ये पॉजिटिव क्रॉसओवर, दोनों का कॉम्बिनेशन साथ में हो गया, राइट, यहाँ पे और यहाँ पे। ये पीरियड क्या है? 4 दिसंबर 2023। उसके बाद की जो स्पीड है, आप कैंडल की साइज देखिए, एक ही दिन में इसने 4% दे दिया और उसके एक दिन बाद फिर 2.5%, उसके बाद ये सी द मूवमेंट और the speed what I am getting. ये हो गया सिर्फ डेली। अब उसी के साथ में मैं इसी दिन पे RSI भी देखना पसंद करूंगी, तो ज़्यादा ढूंढना ना पड़े इसलिए मैं एक काम करती हूँ, यहाँ से एक वर्टिकल लाइन लेती हूँ और यहाँ पर डाल देती हूँ। अब जब मैं आवरली में जाती हूँ और पीछे जाऊँगी तो मुझे मिल जाएगा इजीली, मुझे बहुत ढूंढना नहीं पड़ेगा, मैं सिर्फ वर्टिकल लाइन को लेके चलूँगी और मुझे ये मिल गया। तो यहाँ पर 70 के ऊपर कौन सी कैंडल आई है? यहाँ पर स्टार्टिंग से ही 70 के ऊपर आ गई है और ये ऑटोमेटिकली पॉजिटिव क्रॉसओवर यहाँ पर है। देखिए पॉजिटिव टच करके उसी को ऊपर ले गया है, लेकिन मैं यहाँ पे बाई नहीं करूँगी। क्यों? क्योंकि RSI यहाँ पे 70 के ऊपर नहीं है, यहाँ पर 70 के ऊपर है। तो ये कॉम्बिनेशन और ये, अब स्पीड देखिए आप कैंडल्स की, और जो स्पीड मुझे trading में चाहिए वो ये रही।
अगर मैं इसे होल्ड करती हूँ तो मेरी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जो है वो यहाँ से रहेगी supertrend के लिए। अदरवाइज जब मैं चाहूँ मुझे दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट जैसा ठीक लगे मैं एग्जिट कर सकती हूँ। trading है, मुझे बड़ा होल्ड करना है नहीं करना है, वो उस वक्त मेरी trading साइकोलॉजी पे डिपेंड करता है। भाई ऐसा नहीं है कि प्रॉफिट आता है तो आप ही हड़बड़ाते हो, मैं भी कभी-कभी हड़बड़ा जाती हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। trading स्क्रीन अलग होती है और यहाँ पर बोलना अलग होता है, because साढ़े तीन के बाद तो सारी सुनहरी पिक्चर्स दिखती है। जब लाइव मार्केट में बैठ के trade करते हैं तो भाई कितना भी कंट्रोल करो प्रॉफिट दिखता है तो थोड़ा सा ऐसा रहता है ना, और वही प्रॉफिट जब माइनस मतलब कम होने लगता है तो थोड़ी हड़बड़ाहट तो होती है। फिर देखते हैं कहीं भाई ऐसे तो नहीं हिट हो जाए, बट ठीक है, धीरे धीरे मुझे भी आदत पड़ गई, आपको भी पड़ जाएगी। बट अभी भी मैं ये नहीं कह सकती कि मैं हंड्रेड परसेंट अपने इमोशंस पे कंट्रोल कर पाती हूँ। I am comparatively much much better in controlling my emotions. मैं अगर सिर्फ पीएसयू की बात करूं तो सब यही कहेंगे कि अभी तो पीएसयू का फ्लो चल रहा है तो आपको उसी में मिलेगा। ऑफ कोर्स उसमें मिला है, सबने उसमें काम किया है। और एज अ ट्रेडर मेरा ऐसा कुछ नहीं कि मैं इसमें काम करूंगी या नहीं। हाँ, जो भी फंडामेंटली अच्छे stocks होने चाहिए उसमें मैं काम करती हूँ। दूसरा, उसमें लिक्विडिटी अच्छी होनी चाहिए तो मैं काम करती हूँ। और वैसे भी मैंने ये तीन इंडिकेटर पे भी वीडियो बनाया है और RSI के स्कैनर कैसे बनते हैं उस पर भी वीडियो बनाया है। उसमें मैंने मंथली, वीकली, डेली का स्कैनर बनाया, आप उसमें वीकली, डेली, आवरली का स्कैनर बना सकते हैं। सेम वे अब यहाँ पर भी वीकली में RSI और ये सब है और यहाँ पे भी, लेकिन यहाँ पर क्या है, मुझे पॉजिटिव क्रॉसओवर नहीं मिला। देखेंगे नीचे से MACD ऊपर आया, मुझे पॉजिटिव क्रॉसओवर नहीं मिला। अब यहाँ पर पॉजिटिव क्रॉसओवर मिल गया, RSI अबव 70 आया, ये देखिए पॉजिटिव क्रॉसओवर, ये पॉजिटिव क्रॉसओवर कब आया, ये फेज नवंबर 23। चलिए अब यहाँ इसके बाद हमें ये तो नहीं देखना है, अब नवंबर 23 के बाद हम यहाँ पे देखते हैं कि नवंबर 23 में RSI नहीं, ये नहीं, ये नहीं, why not positive crossover with this place is not so easy. यहाँ पॉजिटिव क्रॉसओवर तो मुझे पहले मिल गया, RSI जब तक 70 पे आया तो काफ़ी फ्लैट हो चुका था। साथ साथ में मिले तो बहुत मज़ा आता है। यहाँ पे भी पॉजिटिव क्रॉसओवर हुआ और देखिए RSI भी साथ साथ में 70 पर आ गया। यहाँ से जो मूवमेंट मिला है वो कंटिन्यू और स्पीडी मूवमेंट मिला है। देखिए ये जो एक दिन यहाँ से जो मिले हैं मुझे, एक एक दिन एक पर डेढ़ परसेंट, फिर ये वाला अकेला साढ़े तीन चार परसेंट एक ही दिन का मूव है। इस तरह के जो trading stocks मैं ढूंढती हूँ, ऐसा नहीं है कि स्ट्राइक रेट हंड्रेड परसेंट है, सिक्सटी परसेंट भी आ गई ना तो I am happy, because वो फोर्टी परसेंट जो होता है ना वो मेरा बहुत स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस होता है। वो जो स्टॉप लॉस होगा, अभी इसी को हम यहाँ पर मार्क करते हैं विद दिस, कहाँ पर है ये, ये यहाँ पर है, तो हम यहाँ पर इसको मार्क कर देते हैं, जिससे हमें अवरली में बहुत ज़्यादा ढूंढना नहीं पड़े। अब अवरली में जैसे ही RSI सेवेंटी के ऊपर आएगा, ये देखिए ये पॉजिटिव आया और पॉजिटिव से ही घूम गया, हल्का सा थोड़ा नीचे आया बट पॉजिटिव से ऑलमोस्ट पॉजिटिव में से घूम गया RSI सेवेंटी के ऊपर। और मूवमेंट देखिए, दो दिन का जो मूवमेंट है, खास करके जब दोनों का कॉम्बिनेशन हो जाता है, ये जो मूवमेंट मिलता है, मेरा स्टॉप लॉस देखिए कितना छोटा रहेगा, बिकॉज ये जो मूव कर रहा है, जैसे ही रेड लाइन ऊपर चली जाती है और वहाँ पे रुक जाती है तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। बट बाइंग जब कर ली और मेरा जो टारगेट था वो अचीव हो गया। क्या टारगेट था हमारा? डेढ़ दो से लेके तीन चार परसेंट वीकली का मिल जाए, we are more than happy in positional. ये तो एफ एंड ओ stocks है, कैश stocks में भी मैं इस तरह से ढूंढ सकती हूँ और ढूंढती ही हूँ, करती भी हूँ। कैश stocks में और ज़्यादा मिलते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कैश stocks में भी। ये अभी मैंने रिसेंटली किया था शिपिंग कॉरपोरेशन, तो वीकली अबाउट सेवेंटी पॉजिटिव क्रॉसओवर वीकली में, मतलब ये जो है पीरियड अप्रॉक्सीमेट दिसंबर, दिसंबर में डेली, डेली जनवरी में आया, दिसंबर में आया था, बट MACD में पॉजिटिव क्रॉसओवर नहीं है। अगर आप देखें तो नीचे से आया हुआ है। मुझे पॉजिटिव जोन में पॉजिटिव क्रॉसओवर चाहिए, जो कि यहाँ पर आया है पॉजिटिव जोन में पॉजिटिव क्रॉसओवर। और इससे क्या हुआ, मेरे ये कंफर्म तो हो गया। और यहीं पे मैं आपको दिखा देती हूँ कि यहाँ से जो आया है सब मूवमेंट, अब एक दो तीन, एक दिन के अंदर ये जो मूवमेंट आई है, कितनी है? टेन परसेंट। मेरा तो काम ही हो गया भैया, इतने के लिए तो हम trade करते हैं दो तीन पाँच परसेंट के लिए। इसी को मैं अवरली में ले जाऊंगी, तो जब जब ये अवरली में सेवेंटी के ऊपर जाएगा मेरा काम हो जाएगा, तो मैं trading के लिए ले लूँगी। ये आ गया यहाँ पे। अब इस पॉइंट के पहले था सेवेंटी के ऊपर, पॉजिटिव में पॉजिटिव क्रॉसओवर, उसके बाद सेवेंटी। ये अगर छूट भी गया तो यहाँ से चला है, एसएल तो हिट नहीं किया, पोजीशन खड़ी है, ये देखिए कंटिन्यू, क्या कहते हैं, मिला अच्छा पैसा मिला। होल्डिंग पे ओपनिंग ही दूसरे दिन दस ग्यारह परसेंट पे हुई है। कैश स्टॉक है, इंट्राडे तो नहीं करती, मैंने कहा ना पोजिशनल दो तीन दिन से पाँच दिन तक क्या एक्सपेक्टेशन है, दो ढाई तीन परसेंट से लेके पाँच परसेंट। ये स्ट्राइक रेट पे I am very very happy कि भाई मुझे मार्केट मेरे पे मेहरबान होके मुझे थोड़ा पैसा दे देता है। So I am very happy और यही मेरा trading स्टाइल है। और जब मुझे शॉर्ट करना होता है तो इसका रिवर्स में देखूंगी, मतलब weekly RSI below thirty, daily RSI below thirty, hourly RSI below thirty and MACD giving negative crossover in negative zone, मतलब बिलो जीरो लाइन। अभी जो मार्केट बुल रन में चल रहा है, ऐसी सिचुएशन में मुझे नेगेटिव stocks या फॉलिंग stocks मिलना मुश्किल है। तो मैं आपको कुछ बैकडेटेड एग्जाम्पल दिखा रही हूँ कि कैसे मैं उन्हें देखती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, ये एक स्टॉक मिला मुझे जो वीकली में थर्टी के नीचे चला गया था, negative crossover in negative zone MACD weekly, ठीक है, ये लास्ट वीक की है जो अभी ख़त्म हुआ है। तो हम डेली में देखते हैं, डेली में थर्टी के नीचे और MACD यहाँ थोड़ा ऊपर घूम के इमीडिएटली नीचे आ गया। अब इसे आवरली में देखते हैं कि हम इसे trade कब ले सकते हैं। और ये stocks मैं सिर्फ एफ एन ओ में देख सकती हूँ, जिससे या तो मैं पुट ऑप्शन बाय कर सकती हूँ या एफ एन ओ शॉर्ट कर सकती हूँ। Because cash में तो हम ये नहीं कर सकते कि शॉर्ट कैरी फॉरवर्ड कर ले, हमें हर हालत में इंट्राडे कंपलसरी स्क्वायर ऑफ है। RSI आवरली में थर्टी के नीचे ये आ गया, इस पैरामीटर को पर हमें थर्टी के नीचे मिल जाएगा। ये पहला आवर है जो नाइन टू टेन के बीच में है। नेगेटिव में नेगेटिव क्रॉसओवर दिख रहा है, नेगेटिव में negative crossover and see the way it has fallen. हमें कितना चाहिए, दो ढाई तीन चार परसेंट, तो दो परसेंट यहाँ, एक यहाँ और ख़त्म होते होते और एक मिल गया। हो गया ना हमारा काम। हम चाहें तो छोड़ के जा सकते हैं, हम चाहें तो होल्ड करें, बट दो तीन चार परसेंट एक ही दिन में भी मिल जाए तो फिर इससे बड़ी बात क्या होगी। तो इस तरह से मैं अपने trading के स्क्रिप्ट्स चूज़ करती हूँ, but never trade without a stop loss. तो यहाँ पर अगर मैंने शॉर्ट किया है तो supertrend के रेड लाइन के ऊपर मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, because it will be above the resistance. मतलब रेड लाइन नीचे आ जाएगी, ग्रीन लाइन ऊपर चली जाएगी। Now red line is a resistance जो बाद में सपोर्ट बन जाएगी, green line which is now a support वो रेजिस्टेंस बन जाएगी। तो फिर यहाँ जो मुझे रेड लाइन ऊपर दिख रही है उसकी जगह ग्रीन लाइन नीचे दिखेगी और RSI वगैरह सब अबाउट थर्टी, MACD भी पॉजिटिव हो जाएगा। हमें अपना थोड़ा सा पैसा, थोड़ा सा प्रॉफिट लेके निकल जाना है। छोटा स्टॉप लॉस चलेगा, बड़ा स्टॉप लॉस नहीं चाहिए। छोटी छोटी प्रॉफिट्स, छोटे stop loss more than enough. Profit आ रहा है तो हम ये ट्रेलिंग प्रॉफिट के हिसाब से ये ट्रेलिंग हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। और जैसे अभी मान लो ये कैंडल पे आ गया, तो ये कैंडल पे आने से अब हमारा stop loss almost cost to cost आ जाता है यहाँ पर जो हमने trade लिया था। अगर नहीं भी आता है तो लॉस जो था वो पहले के मुकाबले कम हो जाएगा। बट स्टॉप लॉस के बिना trade नहीं करना है। जैसे मैंने कहा कि trade के लिए डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है, इसमें हम रुक नहीं सकते। स्टॉप लॉस हिट हो गया तो हिट हो गया, वैसे भी हमें स्टॉप लॉस के साथ ही trade करना चाहिए। That is the rule of trading अगर पैसा कमाना है तो। इमोशनल मत बनिए, trading कीजिए और वैसे ही हेजिटेट मत कीजिए। आपको जो टॉपिक सीखना है कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं बनाऊंगी आपके लिए वीडियो। और मेरा पैशन भी यही है कि मैं कितना आप लोग को सिखा सकूं, जितना मैं सिखा सकती हूँ मैं सिखाऊंगी। जिस जिस वीडियोस को लाइक्स आएंगे उसके एडवांस वर्जन्स ज़रूर मिलेंगे। जैसे RSI के वीडियोस को मैक्सिमम अभी तक लाइक्स आए हैं, उसका एडवांस वर्जन मैंने RSI with MACD बनाया, उसको भी लाइक्स आए हैं और इंट्राडे की डिमांड आई है तो मैंने उसी को लेकर इंट्राडे पे बनाया है। अगर इसमें और लाइक्स और व्यूज़ आएंगे और कमेंट्स आएंगे तो मैं इसका भी एडवांस वर्जन बना कर दूंगी। मैं चाहती यही हूँ कि मैं कितनी नॉलेज आप लोग को दे सकूँ, आप लोग के साथ शेयर कर सकूँ। So please don't hesitate to comment which videos you are looking for और which videos you want me to make for you. Thank you so much.